गंगा एक विनाननु स्वरूप चे गंगा ने जे माथे राखे छे ए जीव शीव रूप थाई चे गंगा ने माथे राखे तेने शान्ति कायम माथे टके छे बगीरत राजा लईयाव्या एटले गंगा जीन्दू नाम पड़िव भागीर थी गंगा जी नारायन चरण माथी भार आव्याँ चे नारायन ना चरण मां गंगा छे, शीव जी निह मांथे गंगा छे। आगल चालता ये जुवन्ष मां खत्वांग नामनो राजा थयो। खत्वांग ने देवो तरप्ती जानवा मलिव। 40 मिनिट पची मरन आववानों छे। तेने सर्वस्व छोड़ी मनने बगवान मां छोड़ी दिदू। परमात्मानु ध्यान करता तेने शरीर नो त्याक करयो तेने सदगति मली। आम मात्र बे घडी मां खत्वांग ने पोतानु श्रेय अत्मक ल्यान साधिली। खत्वांग पची थाया दिर्गबाहू और दिर्गबाहू ने त्या थाया रगू। अने आती उदार हता है। तेमना जे वो दान आपनारो थयो नती अने थनाव नती। रगू राजाये केवल पहरे नुवस्त्र राखी सर्वस्वनु दान खली हत। रगू राजाये अने की अबनो करियाता तेमनी किर्ती वदी गई तेती ते सूर्य वंशनु नाम रगू वंश पड़िय। भगवाननों वंश सांबले तेना वंशनो नास्थ तो नती। रगू ने त्या थाया अज और अज ने त्या थाया दश्रत। दश्रत राजा आयोध्यामा राज करता हाता पूर्व जन्ममा तेवो ब्राम्मन हता गाम बहार रणचोड राईडू मंदील है ब्राम्मनों नियम रोज एक हजार तुलसी दस तेवो भगवानने अरपन करता है पुरुद्ध थाया चे 85 वर्षनी उमर थाईचे एक वकत ता आव आव आवयो ब्राम्मन ताव ने कहे कि उमारा ठाकोरजीनी सेवा करियाउँ पचितू आवजे ताव नु दुख भोगवा तयार छूँँँपन मारी सेवानो क्रम नतुतुटुँआ जुएँ संकल्प करयो ते जक्षने ताव उत्री गयो रन्चोड राईना मंदीर मां तुलसी दल अर्पन करवा आगया रोजना नियम प्रमाने विश्णू सहस्त्र नामनो पाठ करी ने तुलसी दल अर्पन करया ठाकोर जीने कहूं प्रभू आजे मारू छेल्लू दर्शन छे आजे मने ताव आव्यों होतो एटले कदाच आ शरीर पड़ी पन जाए बंदीर थी ब्राम्मन घेर आववा निकल्या आवता हता त्यां कोईनो रडवा नो वाच सामलेो जोयू तो एक पिशाची नी रड़की हती पिशाची नी ये कई हूं पूर्व जन्ममा में बहुत दुराचार करयो मारा धनीने त्रास आपयो तेथी हूं पिशाची योनी मा आवी छूं हवे आप मार उद्धार करो ब्राह्मन ने दयावी और परमात्माने प्रार्थना करी है प्रभू आप आपी जीव दुख बोगवे छे आप आपी जीव ने उद्धार था येव करो उमारू सर्व पूनियते माठे कृष्णार पन करो छूं प्रभू प्रसन्न थाया पगवाने कहिऊं बिजा जन्म मात्म दश्रक थाईश पिशाची ने कउशल्या हसे उम तारे त्याँ पुट्र रूप्याविश तारू पूनियते एक जीव ना उद्धार माठे वाप्रियू ते थी अने अननत गणू थाई गयो जे ब्रामणे त्याँज शरीन नो त्याक करयो अने ते बिजा जन्म मा दश्रक थाया छे रामजीना जन्मनं अनेक कारणों बतावे आचे कल्प कल्पनी कथामा थोड़ो फेर आवे छे पर नारत जीना शापनू कारण आपणा जिवा साधरन जीव माँ ते उप्योगी छे ए इंद्रे या धीन मानव एज इंद्र छे जे बहु भोगी ने विलासी होई छे तेनु मन शंकाशिल होई छे इंद्रे कामने बुलावयो नारजी नी तपस्यामा विग्ण करियो काम आवयो विग्ण करवा लागयो काम देवे अनेक उपायो अजमावया पन सफ़तान मली नारजी इश्वर ने धान मलीन हता जे इश्वर ती विमुक थाई तेने काम पजवे नारत जी तो नारायन ना जान मली ना था, तेने काम शू करी शके, काम देव हार मानी ने नासी गयो आवा प्रसंगे भगवान भक्तनू रक्षन करे छे, और नारत जी ने अभिमान थाई गयो श्रिवजी एक रोध ती कामने बाळो तेमा शू आस्चरिया, में तो कामने विना प्रयासे जिती लिदो छे नारत जी ने तहिए चाल श्रिवजी पासे जाओ, तेवने मारी काम विजय ने कठा कई संबलाओ नारत जी काईलास मा आवया, श्रिवजी नारत जीनों स्वागत करियो, पदारो, पदारो नारत जी भप्त छे, नारत जी उपर श्रिवजी ने प्रेम छे शिव जी नारत जी ने खूप मान आपे चे, मानवी ने बहु मान मले चे, त्यारे नाम अभिमान आवी जाई चे। बिनानी ओने कोण मारे चे, तो के अभिमान मारे चे। शुँजी ने थव नराद जी पासे थी राम कत्या सांबड़वा माषचे। पंन नराद जी एतो पोता नहीं कत्या क हैवानी शरुवात करी और काम वीज़ेनी कत्या करी लिगे। शुँजी नठवय। नारत जीन अभिमान थायू छे, तेमने नारत जीन न कईउ आ बात कवे मने भले कई और ते भगवाल नारायन ने खेशो नहीं, नारत जी तिना थी रवाना थाया, नारत ने थायू स्रिव जीने मारी अधे खाई थायी गलागे चा, पोतानो मुहिमा ओछो था, ये टले आ ब बात करवनी भीजाने ना पाड़े जो नारत जी आवया वहीं कुठ लोक मा नारायन पासे रोज तो आवी ने साश्टांग प्रणाम करता ह। बड़ा जेत अभिमान मां छे कामने में जीत्यों छे प्रणाम पन्नक कर्या नारायने पूछू बोलो नारत जी शूं समाचार चे मुविमाले मां ध्यानमा बेठो हतो कामदेव अनेक लिलाओ करी भगवाने पूछू पच्छी शूं पच्छी तेमने शूं करी शक्वानो हतो इमारू मन ध्यानमा स्थी रतूं कामदेव नासी गयो काम विजय नी आखिक कथा नारत जी ये रस पूर्वक वर्ण बेजिद भगवान समझे गया क्याने अभिमान थयू छे आँ अभिमान तेनो पतन कर्शे भगवान भक्तोना कल्याननी बहु चिंता राखे छे हरी ही ओम झाल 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